नंबर वन, क्या आपको पता है कि आज तक हो सकता है कि आप स- अ, जो पढ़े हो वो गलत <laughs> पढ़ते आए हो, मे बी पॉसिबिलिटी है। हो सकता है कि जो मैं बोलने जा रहा हूँ आपको पता हो पहले से, या हो सकता है ना पता हो, बट मे बी शायद आप आज तक गलत गलत पढ़ते आए हो। और शायद मैंने भी ये चीज़ गलत ही पढ़ा था, क्योंकि सब गलत बोलते हैं ऑफ कोर्स, तो गलत ही पढ़ते हैं ऑफ कोर्स, ठीक है ना। तो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अबाउट Logarithm, लेकिन Logarithm को डिस्कस करने से पहले जो इसका बेसिक फाउंडेशन है उसको डिस्कस करना इंपॉर्टेंट है, एंड that is Exponentiation. ठीक है, तो हमारा जो पहला टॉपिक है इस वीडियो में, Logarithm बाद में आएगा, पहले हम लोग डिस्कस करेंगे Exponentiation को। सो Exponentiation से हम लोग क्या समझते हैं? देखिए, अगर आपके पास कोई भी नंबर है, लेट्स से इस फॉर्मेट में है थ्री, एंड इसके ऊपर आपके पास इस तरह का कोई नोटेशन देखने को मिलता है, तो ये जो नोटेशन है, इस पूरे नोटेशन को हम लोग बोलते हैं Exponentiation, uh, ex, uh, exponential form. Okay, exponential form मतलब ये एक्सपोनेंट्स के फॉर्म में लिखा गया है। ये जो ऑपरेशन हम लोग कर रहे हैं ये एक्सपोनेंट, Exponentiation है। इसका मतलब क्या है, ये जो नंबर आपको दिख रहा है ये नंबर बताता है कि आप इस थ्री को कितने बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं। सो बेसिकली ये क्या है, दिस इज थ्री टाइम्स थ्री, मतलब कि ये क्या है, ये बता रहा है कि आपने तीन को दो बार खुद से मल्टीप्लाई किया। बेसिक जो आप पढ़े हो ये उसी को सिग्निफाई करता है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि इसमें कौन सा चीज क्या क्या है आप मुझे बताओ, ठीक है, तो दिस इज Base, ये Base है, ये Power है, right? No, this is wrong, ये Power नहीं है। मोस्ट टीचर्स, लगभग सारे टीचर्स आपको ये बताते हैं दिस इज Power, लेकिन ये Power नहीं है। ये क्या है, ये Exponent है। This is exponent and exponent is not power. Exponent, exponent या बहुत लोग इसको Power ही बोल देते हैं, बोलते हैं ये Exponent भी है Power भी है, नहीं दोनों नहीं है, ये Power नहीं है, ये Exponent है। ठीक है, Power क्या है, ये जो आपको दिख रहा है दिस इज Power. ठीक है, नाउ ये जो आपका Base है, ये Base बेसिकली क्या सिग्निफाई कर रहा होता है, ये Base सिग्निफाई कर रहा होता है ग्रोथ रेट को। ग्रोथ रेट एक Analogy से समझ रहे हैं, ठीक है, कि Exponent है क्या, ये ग्रोथ रेट को सिग्निफाई कर रहा है। ठीक है, ये क्या बता रहा है, ये Exponent जो है ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि आ, कितने टाइम के लिए ग्रो हुआ है। तो ये लेट्स से कि टाइम को डिनोट कर रहा है कि कितने वक्त के लिए ग्रोथ हुआ है, या आ, जो उसने ग्रो किया है वो कितने वक्त के लिए किया है।
एंड ये क्या बता रहा है, ये जो पावर है ये बता रहा है रिजल्ट, कि मेरा फाइनली, फाइनली रिजल्ट क्या आया। मैं अगर ग्रो कर रहा हूँ तो मेरा ग्रो करने का कोई रेट होगा एंड वो कितने टाइम के लिए मैंने ग्रो किया एंड देन फाइनली मैं कितना हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हमें दिख रही हैं। तो लेट्स से कि कोई एक, अ, पेड़ है, ठीक है, वो पेड़ लेट्स से कि हमारे पास एक ट्री है, तो ये कुछ ट्रीज है हमारे पास, ठीक है। अब यहाँ पे ये कुछ रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, टाइम के बेसिस पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो ट्री है वो फर्स्ट ईयर में है, इतना बड़ा हो गया। अब जीरो में तो ये ग्रो ही नहीं किया होगा, राइट, ये जस्ट अभी स्टार्ट किया होगा ग्रो करना। तो अगर हम जीरो ईयर को लिखें तो जीरो ईयर तो बिल्कुल छोटा सा होगा, मतलब ना के बराबर, इसने ग्रो ही नहीं किया, ठीक है। तो कंसिडर कर लेते हैं ये जीरो ईयर है, ठीक है। देन एक साल के बाद ये दो मीटर का हो गया, फिर एक साल के बाद ये इसका अपना डबल हो जा रहा है, दैट इज फोर मीटर्स। देन फिर से एक साल के बाद ये अपना डबल हो गया, दैट इज एट मीटर्स। तो पहले ये एक मीटर का था, फिर एक मीटर में एक मीटर था पहले, अ, जो स्टार्टिंग में, फिर एक साल गुजर गया अपना डबल हो गया, टू मीटर हो गया, देन फिर अपना डबल हो गया, फिर अपना डबल हो गया। तो ये हर साल अपने आप को डबल कर रहा है। तो टोटल तीन साल लगे हैं इसको आठ मीटर होने में। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे कि जो मेरा Base था, Base क्या होगा, Base होगा ग्रोथ रेट। तो मेरा Base है टू का, मतलब हर साल मैं, अ, ये हर साल जो ये ट्री है वो डबल हो रहा है, ठीक है। कितने साल के लिए डबल हुआ, टोटल टाइम कितना लगा उसको, कितने साल के लिए डबल हुआ है अपना। तो ये तीन साल टोटल इसको लगा है कुछ, अ, गेन करने में, कुछ रिजल्ट आएगा मेरा। तो ये तीन साल तक लगातार अपने आप को डबल किया है, सो तीन साल तक, ठीक है। सो तीन साल तक इसने खुद को डबल किया एंड देन फाइनली कितना हो गया, ये हो गया एट। फाइनली ये एट मीटर का हो गया। तीन साल तक इसने अपने आप को डबल किया, ठीक है। तो Exponentiation आपको ये बताता है ग्रोथ रेट होता है जिसको हम लोग Base बोलते हैं, देन टाइम होता है एंड देन रिजल्ट होता है, ठीक है। अब इसको जरा ध्यान से समझिए एक चीज और इस बारे में, ठीक है, कि हम इसको पावर क्यों बोल रहे हैं। देखिए पावर का क्या मतलब होता है कि टोटल स्ट्रेंथ कितना है, ठीक है, स्टार्टिंग में कितना था एंड देन उसके बाद टोटल स्ट्रेंथ कितना हो चुका है। तो स्टार्टिंग में एक मीटर था, बट अब ये एक मीटर, या आप ऐसा कंसिडर करो कि यहाँ पे एक एलिफेंट है, लेट्स से यहाँ पे कोई एक एलिफेंट है, ठीक है, इसको हम लोग एक एलिफेंट कंसिडर कर देते हैं। तो एक एलिफेंट, ठीक है, का जब हम स्क्वायर करेंगे, मतलब लेट्स से कि एक एलिफेंट अपने आप को डबल कर रहा है, हर एक दिन अपने आप को डबल कर रहा है, तो अगर वन एलिफेंट है और वो अपने आप को हर दिन डबल करेगा, ठीक है, तो डबल करेगा तो कितना हो जाएगा? अब ये डबल कितने दिन के लिए किया है? दो दिन के लिए किया है, है ना। तो पहले दिन तो एक एलिफेंट था, तो दूसरे दिन कितने एलिफेंट हो जाएगा? दो एलिफेंट हो जाएगा, है कि नहीं? हर बार अपने आप को डबल करना है, तो दूसरे दिन दो एलिफेंट्स हो जाएंगे। तो टोटल जो स्ट्रेंथ है अब एलिफेंट का, जो टोटल पावर है वो कितना है? दो एलिफेंट्स के बराबर है। लेट्स से कि मेरे पास एक एलिफेंट है और ये एक एलिफेंट, ये एक एलिफेंट अपने आप को क्या कर रहा है, लेट्स से कि ट्रिपल कर रहा है, हर एक दिन अपने आप को ट्रिपल कर रहा है, ठीक है। तो हर एक दिन अगर अपने आप को ट्रिपल कर रहा है, मतलब एक दिन गुजरे तो टोटल तीन एलिफेंट्स हो गए, फिर एक दिन गुजरेगा तो टोटल फिर उसके ट्रिपल यानी कि नाइन एलिफेंट्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से हर दिन अगर अपने आप को ट्रिपल कर रहा है तो तीसरे दिन या हम बोल सकते हैं चौथे दिन, ठीक है, टोटल जो स्ट्रेंथ होगा एलिफेंट्स का वो कितना हो जाएगा? जो टोटल स्ट्रेंथ होगा एलिफेंट, और क्योंकि वो ट्रिपल कर रहा है हर बार, तो जो टोटल स्ट्रेंथ होगा, जो टोटल पावर होगा उन एलिफेंट्स का, वो कितना होगा? थ्री रेज टू फोर, क्योंकि हर बार ट्रिपल हो रहा है एंड फोर टाइम्स तक ये हुआ है, तो three raise to four that is eighty one. तो टोटल अब जो स्ट्रेंथ निकल के आएगा, टोटल जो टोटल एलिफेंट्स होंगे वो कितने होंगे? एटी वन एलिफेंट्स होंगे। तो पावर आपको वही सिग्निफाई कर रहा है कि टोटल स्ट्रेंथ कितना है आफ्टर ग्रोथ, ग्रोथ होने के बाद टोटल स्ट्रेंथ कितना है, ठीक है। तो Exponentiation, आई होप ये आपको समझ में आया होगा कि Exponentiation क्या है। अब हम लोग एक चीज समझेंगे, दैट इज कि लिखना कैसे है, ठीक है। तो Exponentiation के बारे में थोड़ा सा और कि जैसे कि मैं बोल रहा हूं कि टू रेज टू फाइव, ठीक है। तो टू रेज टू फाइव बोलने का मेरा आ, मतलब क्या है कि ये टू क्या है, ये Base है, मतलब ये मेरा ग्रोथ रेट है, ठीक है, ये मेरा ग्रोथ रेट है। फाइव क्या है, ये फाइव जो है वो मेरा Exponent है, दिस फाइव इज Exponent, ठीक है। एंड इसका जो रिजल्ट होगा वो रिजल्ट क्या है, थर्टी टू, राइट, थर्टी टू। तो थर्टी टू क्या है, this is my power. Thirty two क्या है, दिस इज माई पावर. इसका लिटरल मीनिंग क्या है कि हर हर बार मैं अपने आप को डबल कर रहा हूं एंड टोटल फाइव टाइम्स मैंने किया है डबल अपने आप को, ठीक है। या मैं बोल सकता हूं कि फाइव फाइव इयर्स तक मैंने अपने अपने आप को डबल किया है। तो अगर फाइव इयर्स तक मैंने अपने आप को डबल किया तो एट द एंड मैं कितना हो जाऊंगा, थर्टी टू। मेरी जो स्ट्रेंथ हो जाएगी, मेरी जो पावर हो जाएगी वो थर्टी टू हो जाएगी। देन इसका एक और मीनिंग हम लोग देख सकते हैं, जैसे टू रेज टू जीरो है, तो टू रेज टू जीरो का बोलने का मतलब क्या है?
टू रेज टू जीरो। तो टू रेज टू जीरो मतलब सोचिए इस बारे में कि मेरा ग्रोथ रेट टू का है, मतलब मैं हर साल डबल हो रहा हूँ, लेकिन टाइम जीरो है, यानी कि मुझे, मैंने कोई वक्त नहीं लिया है, मतलब कि मैं अभी प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ, एक भी साल गुजरा नहीं है। तो प्रेजेंट में मेरी, अ, जो पावर होगी वो क्या होगी, स्ट्रेंथ क्या होगी, वन ही तो होगी। मैं जितना था उतना ही रहा हूँ, है ना, मेरी कुछ स्ट्रेंथ नहीं बनी, डबल नहीं हुआ हूँ मैं अभी तक, क्योंकि मैं अभी की ये बात कर रहा हूँ। डबल होता तब मेरी कुछ स्ट्रेंथ बढ़ती, बट मैं डबल नहीं हुआ हूँ, राइट। तो टू रेज टू जीरो मुझे बता रहा है कि ग्रोथ रेट टू का है, लेकिन मैंने कुछ ग्रो अभी तक किया नहीं है, तो दैट इज वन इटसेल्फ, ठीक है। देन अगर मैं बोलूँ two raise to minus one, ये क्या बता रहा है? Two raise to minus one बोलने का मतलब ये है कि, अ, two raise to minus one होता क्या है? ये होता है वन बाई टू, राइट, होता है ना। पर इसका मीनिंग क्या है कि मेरी ग्रोथ रेट टू की है एंड माइनस वन क्या बता रहा है, टाइम को। तो, अ, अब मैं बैकवर्ड जा रहा हूँ टाइम में, ठीक है। बैकवर्ड मतलब मैं पहले कितना था, अगर मैं हर साल दो, दो गुना बढ़ रहा हूँ तो मैं पिछले साल कितना रहा हूँगा कि मैं इस साल एक हो गया हूँ, जो अभी मैं प्रेजेंट हूँ मैं उससे कंपेयर कर रहा हूँ ना। तो अभी मैं मान लेता हूँ कि मेरा जो वैल्यू है वो वन है, तो पिछले साल कितना रहा होगा, आधा रहा होगा, राइट, हाफ रहा होगा, तो ये हाफ हो गया इसका रिजल्ट, ठीक है। तो इस तरीके से अब इसे थोड़ा डिफरेंट तरीके से हम लोग लिखते हैं और इसी को ही लिखना हम लोग, अ, मतलब डिफरेंट तरीके से लिखेंगे, दैट इज फॉर हम लोग Logarithm. तो Logarithm इसी एक्सपोनेंशियल, अ, एक्सपोनेंशियल फॉर्म को दूसरे, दूसरे टाइप में लिखना, दूसरे फॉर्म में लिखना सिखाता है। अब वो क्यों कर रहे हैं, ये इसलिए है कि थोड़ा सा इजी कर देता है कैलकुलेशन को, ठीक है। दिखने में थोड़ा ऑकवर्ड जरूर लगेगा बट कैलकुलेशन को थोड़ा इजी करेगा। पढ़ेंगे इसको। तो ये सिंपली है लॉग, इसको हम लोग लिखते कैसे हैं, log with base two and thirty two is equals to five. अब ये क्या सिग्निफाई कर रहा है कि दिस इज द Exponent, ठीक है, कि अगर हर साल डबल हो रहे हैं एंड मेरा फाइनल रिजल्ट मेरे पास है तो मुझे कितना समय लगा होगा डबल होने में, इतना होने में मुझे कितना समय लगा होगा। This is what this signifies कि Base टू मतलब मेरा ग्रोथ रेट टू का है, ठीक है, एंड मेरा फाइनल वैल्यू थर्टी टू है, तो हम कितने साल तक डबल हुए होंगे, मतलब इस ग्रोथ रेट के साथ हम बढ़े होंगे कि मेरा ये फाइनल वैल्यू है।
तो we can calculate it, that is 5। तो सेम इसी चीज को दूसरे तरीके से हमने लिखा है एंड that is log, ठीक है। अब ये जो पूरा क्वांटिटी है इस बारे में ध्यान दीजिएगा, ये जो पूरा क्वांटिटी है इसी को हम लोग बोलते हैं Logarithm, या हम लोग बोल सकते हैं लॉग। This is log. अब लॉग का जो उल्टा होता है उसको बोलते हैं Anti-Log, ठीक है। अब ये पूरा लॉग है तो ये भी तो पूरा लॉग होगा ना। हाँ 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 हाँ, ये क्या बोल रहे हैं आप, पता नहीं चल रहा है। अरे मैं बोल रहा हूँ कि ये अगर हम बोल रहे हैं कि ये एप्पल है तो ये भी तो एप्पल ही होगा, क्योंकि इक्वल टू साइन है ना बीच में। तो लेफ्ट हैंड साइड वाला अगर एप्पल है तो राइट हैंड साइड वाला भी तो एप्पल ही बोलेंगे ना उसको। तो अगर हम लेफ्ट हैंड साइड वा-, साइड वाले को लॉग बोल रहे हैं तो इधर वाले को भी तो लॉग ही बोलेंगे, है कि नहीं। अगर ये Logarithm है तो ये भी Logarithm है, दोनों Logarithm है। तो सिंपली, अ, ये इसका रिजल्ट है, एक दूसरे तरीके से लिखा गया है ना, तो इसका ये रिजल्ट है। ओके, नाउ लॉग के अंदर होता है Anti-Log. तो ये जो आपको 32 दिख रहा है, दिस 32 is Anti-Log, Anti-Log. तो Anti-Log कुछ नहीं होता है, Anti-Log जो होता है वो पावर ही होता है। तो पावर को ही Anti-Log बोलते हैं, और ये जो Exponent है इस Exponent को ही हम लोग लॉग बोलते हैं। सिंपल सी बात है। This exponent is log and this power is Anti-Log. और ये जो है हमारा बीच में जो खेल रहा है, दिस इज द Base. इसी Base पर सारा काम होता है। ये Base ही है जो लॉग और Anti-Log का खेल खिलाता है, ठीक है। तो Base हमने एक सेट कर दिया, then log and Anti-Log वाला पावर जो भी है <laughs> ये सारा खेल होता है, ठीक है। तो ज्यादा कंफ्यूज करने वाली चीज नहीं है इसमें, हम बहुत ही बेसिक तरीके से आपको बता देते हैं, ठीक है। क्या कि जैसे आप यहाँ पे समझ लो कि यहाँ पे हमारे पास जो Base है, हम इसको कैसे लिखेंगे, हम लोग इसे लिखेंगे लॉग विथ Base 2। हमारा Base क्या है, 2 का है, ग्रोथ रेट कितना है, 2 का है, Base 2 है, एंड मेरा फाइनल वैल्यू कितना है, 1/2, ठीक है। तो फाइनल वैल्यू है मेरा 1/2 का, Base 2, फाइनल वैल्यू 1/2, तो टाइम कितना लगा होगा, दैट इज माइनस वन, ठीक है, मतलब बैकवर्ड टाइम में पीछे गए हम लोग, ठीक है, माइनस वन, ठीक। यही है बेसिकली Logarithm. ये पूरा को हम लोग लॉग बोलते हैं, और लॉग जिस चीज पे काम करता है उसको बोलते हैं Anti-Log. तो ये क्या है, दिस इज Anti-Log, ठीक है। बस इतना ही कंसेप्ट है Logarithm का, ठीक है। अब ये Logarithm क्यों आया क्यों नहीं आया, इस बारे में हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे। पहले इसको भी हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, दिस इज, इसको हम लोग लिखेंगे log with Base 2। लॉग है जिसमें Base 2 है एंड इसका रिजल्ट क्या है, 1 है। तो 1 रिजल्ट कब आएगा, जब ये ग्रो ही नहीं करेगा ना, तो ग्रो नहीं कब करेगा, जब टाइम जीरो होगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका रिजल्ट। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि Logarithm में कैसे लिखते हैं हम लोग एक्सपोनेंशियल फॉर्म। एंड, uh, Exponentiation से भी जो आपके डाउट्स होंगे कि पावर क्या होता है, Exponent क्या होता है, ये क्लियर हुआ होगा। तो Logarithm जो है वो एक्सपोनेंट्स को, Logarithm जो है, Logarithm मैंने बोला कि Logarithm क्या है, Exponent है। तो ये Logarithm जो है वो Exponent को, Exponent को एंड इंडिसेस को लिखने का एक तरीका है कि हम लोग Exponent और इंडिसेस को किस तरीके से लिख सकते हैं। ये 5 क्या है, ये Exponent ही तो है। तो इस Exponent को हम लोग किस तरीके से लिखे हैं, इस तरीके से लिखे हैं ना। Exponent को हम लोग इस तरीके से लिखे हैं। तो Exponent को लिखने का तरीका, इंडिसेस को लिखने का तरीका जो है कोई अलग तरीका, दैट इज Logarithm, ठीक है। आई होप ये क्लियर हुआ होगा। और अगर आपको पूछे कि कोई, अ, कि Anti-Log क्या है, तो Anti-Log क्या है, पावर को अलग तरीके से लिखने का एक तरीका, दैट इज Anti-Log। और Anti-Log आप सरप्राइज हो जाओगे, ये क्या है, Anti-Log ही तो है ना, this is Anti-Log, power Anti-Log। तो Anti-Log को कैसे लिखते हैं, इस तरीके से लिखते हैं, राइट। तो हम लोग जो Exponent लिखते हैं, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखते हैं, वही Anti-Log है, ठीक है। Anti-Log कोई अलग चीज नहीं है, बस उसको नाम अलग दे दिया गया है। लेकिन जो एक्सपोनेंशियल, अ, एक्सपोनेंशियल फॉर्म हम लोग लिखते हैं टू रेज टू फाइव, यही है Anti-Log, दिस इज Anti-Log, यही है Anti-Log। एंड लॉग क्या है, लॉग जो इसके ऊपर बैठा हुआ है ये, this is log. Okay, I hope आपको लॉग और Anti-Log के बीच में ये चीजें, अ, जो भी डिफरेंस है वो क्लियर हुआ होगा, एंड Exponent और पावर के बीच में जो भी चीज है वो क्लियर हो, ठीक है। अब ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन था Logarithm, anti Logarithm and exponentials के बारे में। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ रूल्स Logarithm को लेकर के, एंड Logarithm आया क्यों, क्यों इसकी नीड पड़ी वो समझेंगे। अगर समझ में आया होगा ये तो अच्छी <laughs> बात है, नहीं समझ में आया होगा तो एक बार रिवाइंड करके देखिएगा, हो सकता है समझ में आ जाए, ठीक है। एंड देन अगर स्टिल समझ में नहीं आया तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करूंगा एक न्यू वीडियो अपलोड करके। धन्यवाद।